नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के outsourcing kache karamchari जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करते हैं आज यहाँ पर चंडीगढ़ भास्कर से। सैंक्शन पदों पर लगे करीब 1500 कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की नौकरी फिलहाल जारी रहेगी। जी हाँ दोस्तों, चंडीगढ़ से अपडेट आ रही है। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों के लिए प्रशासन ने जारी की है पॉलिसी। तो दोस्तों यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की जो नौकरी पर तलवार लटकी हुई थी, भाई मार्च के बाद इनका बजट जारी नहीं होगा और पद समाप्त कर दिए जाएंगे, तो अब इनको राहत दे दी गई है। इसी से संबंध में यहाँ पर दोस्तों जो है अपडेट आई हुई है। यहाँ पर बता दें आप लोगों को, प्रशासन ने अलग अलग विभागों में काम करे कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों के लिए दोस्तों एक पॉलिसी सोमवार को जारी कर दी है। इसमें जो कॉन्ट्रैक्ट पर कर्मचारी काम कर रहे हैं फिलहाल उनकी नौकरी को बचा लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, ख़त्म जो होने जा रही थी नौकरी उसमें थोड़ी सी राहत यहाँ पर मिलते हुए नजर आई है कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की। दोस्तों ये नौकरी है, लगभग 1500 कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की सेवाएं अलग अलग विभागों में जारी रहेंगी। इसमें क्या कुछ बताया गया है यहाँ पर आप लोग देखिए, इस पॉलिसी में ये है प्रावधान। तो कुछ मामलों में विभागों का जो कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को लेकर फाइनेंस डिपार्टमेंट से पहले परमिशन लेना जरूरी होगा। सैलरी हेड के बजाय इन कर्मचारियों का वेतन संबंधित विभाग के वेजेज हेड से दिया जाएगा। वहीं सभी विभाग जो संबंधित मंत्रालयों को अपने यहाँ के सैंक्शन पोस्ट की रिवाइवल व पोस्ट क्रिएट करने संबंधित प्रपोजल एक हफ्ते में भेजेंगे। यानी कि जो पद समाप्त होने हो तो होंगे ही, लेकिन नए भी बनेंगे। और इन कर्मचारियों की नौकरी फिलहाल जब तक कि नई भर्ती, रेगुलर भर्ती नहीं हो जाती तब तक तो ये सेफ ही मानिए यहाँ पर, तब तक यहाँ पर ये बात बोली गई है। और भविष्य में ये सबसे बड़ी बात है कि भविष्य में कॉन्ट्रैक्ट पर कोई भी भर्ती नहीं होगी। चंडीगढ़ में इस पर रोक लगा दी गई है। भिवानी से अपडेट देख लेते हैं अगले। यहाँ पर डीसी कार्यालय पर सत्याग्रह धरना देकर ज्ञापन सौंपेंगी पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल वर्कर यूनियन। जी हाँ दोस्तों, haryana government PWD mechanical worker union की दोस्तों मीटिंग हुई है। यहाँ पर बता दें आप लोगों को, इन्होंने अपनी 21 सूत्रीय मांगों पर विचार विमर्श किया और ज्ञापन सौंपने की तैयारी की है, जिसमें यहाँ पर इन्होंने मांग उठाई है कि पुरानी पेंशन बहाली, आठवें वेतन आयोग का गठन, outsourcing वर्क जो वर्क चार्ज डेली वेतन जो भोगी होते हैं, डेली वेज कर्मचारी होते हैं, ठेकेदारी प्रथा, kaushal rojgar nigam प्रोजेक्ट स्कीम के तहत कार्यरत कर्मचारियों को उनके कार्यस्थलों पर नियमित करने, यानी कि जहां जहां पर जो भी लगा हुआ है उनको नियमित करने जैसी मांगों को लेकर यहाँ पर इन्होंने आवाज़ उठाई है। और इन्हीं 21 सूत्रीय मांगों को लेकर ये ज्ञापन सौंपेंगे डीसी साहब को अलग अलग अपने जो जिले लेवल पर। आगे देख लेते हैं, गोहाना से अपडेट है। वेतन मिलने पर यहाँ पर काम शुरू, आमजन को मिली है राहत। जी हाँ दोस्तों, गोहाना में जो सफाई कर्मचारी धरने पर बैठे हुए थे, सैलरी की मांग को लेकर इनकी सैलरी जारी कर दी गई है ठेकेदार के द्वारा, क्योंकि प्रशासन ने ठेकेदार पर दबाव बनाया और उसको जो आदेश दिए कि जो प्रशासन की तरफ से ठेकेदार को से जो है पेमेंट कर दी गई है, लेकिन ठेकेदार ने अपनी तरफ से जो रोका हुआ था उसको जारी कर दिया है। तो इन कर्मचारियों को राहत मिली और ये दोबारा से काम पर लौट गए हैं, जो कि एक अच्छी बात कह सकते हैं। चंडीगढ़ से ही अपडेट देख लेते हैं। यहाँ पर साढ़े तीन साल से नहीं बढ़ा कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का वेतन। जी हाँ दोस्तों, जो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर काम कर रहे हैं चंडीगढ़ में DC rate पर, उनका तीन, जी हाँ साढ़े तीन साल से वेतन नहीं बढ़ा है। आठ महीने पहले प्रपोजल भी सौंपा गया था भाई सैलरी बढ़ाने को। तो DC rate पर ये कर्मचारी जो काम कर रहे हैं, पिछली बार इनकी 2019-20 में जो है सैलरी बढ़ी थी, लेकिन उसके बाद से अब तक यहाँ पर जो है सैलरी नहीं बढ़ी है। लेकिन साथ में ये भी बताते हैं दोस्तों आप लोगों को कि 2024-25 के लिए जो DC rate इनको मिलना है उसको रिवाइज के बारे में लेटर जारी हो चुका है। बहुत जल्द इनको जो है सैलरी बढ़ती हुई इनकी नजर आएगी। यहाँ पर बताया गया है उपायुक्त कार्यालय की ओर से प्रशासन के अधीन सभी विभागों के हेड को पत्र लिखकर 2024-25 सत्र के लिए रिवाइज्ड DC rate के बारे में जानकारी मांगी गई है और पाँच तारीख तक यानी कि आज की लास्ट डेट है भाई, जो भी विभागों में पे बैंड, ग्रेड पे या पोस्ट और शुरुआती वेतन से संबंधित जानकारी प्रदान करने को विभागों को कहा गया है ताकि इन कर्मचारियों की सैलरी को रिवाइज किया जा सके। तो बहुत जल्द इनकी जो है सैलरी बढ़ती हुई नजर आएगी साढ़े तीन साल के बाद। इसके बाद हरियाणा के कंप्यूटर वालों की भी बात कर लेते हैं। देख लीजिए यहाँ पर कंप्यूटर लैब अटेंडेंट मुख्यमंत्री निवास के सामने छः को करेंगे उपवास। तो दोस्तों सरकारी स्कूलों में जो कंप्यूटर लैब अटेंडेंट लगे हुए, कंप्यूटर टीचर लगे हुए हैं, वो भी छः तारीख को दोस्तों जो है प्रदर्शन करने जा रहे हैं अपनी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री आवास के सामने उपवास करेंगे। जी हाँ, पिछले छः महीने से वित्त विभाग में कंप्यूटर लैब अटेंडेंट की वेतन बढ़ोतरी की फाइल जो है मुख्यमंत्री द्वारा कोई सुध न लेने पर ये नाराज हैं। फाइनेंस डिपार्टमेंट मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के पास और उन्हीं के विभाग के पास इनकी जो फाइल है वो पेंडिंग है सैलरी बढ़ाने की, तो इसी से ये नाराज होकर एक दिन का उपवास करेंगे मुख्यमंत्री आवास के सामने ताकि इनकी जो फाइल है वो आगे बढ़ सके और इनकी जो सैलरी बढ़ाई जा सके। भिवानी से अपडेट देख लीजिए। बकाया वेतन की मांग को लेकर वन मजदूर, जी हाँ वन विभाग मजदूर यूनियन ने लिखा है पत्र। तो सोमवार को वन विभाग मजदूर यूनियन ने दोस्तों वन राज्य अधिकारी लोहारू को पत्र लिखकर बकाया वेतन की मांग व पुराने श्रमिकों को काम पर लेने की मांग इन्होंने की है। तो यहाँ पर दोस्तों वेतन दिए जाने की मांग को लेकर वन विभाग के जो मजदूर हैं इन्होंने जो है आवाज़ उठाई है और पत्र लिखा है अपने अधिकारियों के माध्यम से मुख्यमंत्री जी को। आगे देख लीजिए, नए ऐप के खिलाफ पंप ऑपरेटर व सफाई कर्मचारियों ने किया है प्रदर्शन। तो दोस्तों यहाँ पर कल पूरे हरियाणा में प्रदर्शन करते हुए नजर आए gramin safai karmchari, gramin chaukidar और साथ में gramin tubewell operator. तो अलग अलग जिलों से अपडेट आप लोग देखेंगे। फतेहाबाद से अपडेट है, ऑनलाइन के बहाने से कर्मचारियों को गुलाम बनाने का फरमान वापिस ले सरकार। यहाँ पर भी आप लोग देख पा रहे हैं सोनीपत में भी gramin safai कर्मचारियों, ग्रामीण चौकीदारों व जलकर्मियों ने मांगों को लेकर सौंपा है ज्ञापन। तो कल पूरे हरियाणा प्रदेश में ये ज्ञापन सौंपे गए दोस्तों, अलग अलग जो है तहसील लेवल पर और डिस्ट्रिक्ट लेवलों पर gramin safai karmchari, gramin tubewell operator, ग्रामीण चौकीदारों के द्वारा इनकी जो ऑनलाइन हाजिरी लगाने के आदेश दिए हैं, फोन से स्मार्टफोन से, उसका ये विरोध कर रहे हैं। और सरपंचों के हाथ में जो ज़्यादा पावर दे दी गई है इनकी सैलरी जारी करने की, उसका भी ये विरोध कर रहे हैं और इसको एक गुलामी का प्रतीक ये मान रहे हैं। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कैथल से ऑनलाइन हाजिरी के नाम पर गुलामी का फरमान सहन नहीं करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सहन नहीं करेंगे gramin safai karmchari, gramin chaukidar और gramin tubewell operator यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए कल नजर आए। एक रोजगार मेला देख लीजिए, यहाँ पर महेंद्रगढ़ से अपडेट है। राजकीय आईटीआई में कल होगा जॉब मेले का आयोजन। तो यहाँ पर दोस्तों राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान नारनौल में 6 मार्च को जॉब मेले का आयोजन दोस्तों करवाया जा रहा है। इसमें जो है कंपनियां आएंगी और ट्रेनिंग ऑपरेटर के पद पर यहाँ पर जो है सेलेक्ट करेंगे। इसमें महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, चरखी दादरी व झज्जर के आईटीआई पास छात्र इसमें भाग ले सकते हैं। 6 मार्च को सुबह 9 बजे से यहाँ पर जो है कैंडिडेट अपने सभी दस्तावेज ओरिजिनल और जीरोक्स लेकर पहुँच सकते हैं। तो यहाँ पर जो है कंपनी है जो अलग अलग वहाँ पर ये आएंगी और जो है विद्यार्थियों का चयन करेंगी। कैथल से देख लेते हैं अपडेट। यहाँ पर आरोप लगाया गया है आशा वर्करों के द्वारा, आशा वर्कर को इन्फॉर्मर की प्रोत्साहन राशि देने में विभाग कर रहा है आनाकानी। जी हाँ दोस्तों, इन्फॉर्मर का मतलब यहाँ पर आप लोग समझ लीजिए, जैसे जो टीबी के मरीज है दोस्तों उनकी सूचना देने पर और उनको रेगुलर दवाई देने पर जो asha worker है उनको प्रोत्साहन राशि दी जाती है। टीबी के मरीज को जो है प्रति मरीज अगर वो जस उनकी देखभाल करती है, उनको समय पर दवाई देती है तो एक हज़ार रुपये, और जो गंभीर मरीज हैं उनकी देखभाल करने पर, उनको दवाई देने पर पाँच हज़ार रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाती है आशा वर्करों को विभाग के द्वारा, और सूचना देने पर पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं। तो दोस्तों बता दें आप लोगों को, यहाँ पर जो asha worker हैं उनका आरोप है कि विभाग जो है इनका जो पेमेंट नहीं कर रहा है। वैसे बता दें साथियों आप लोगों को ये भी कि जो asha worker उसकी सैलरी कोई ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन उनको अलग अलग कामों के लिए प्रोत्साहन राशियाँ दी जाती हैं, अलग अलग जो काम ये करती हैं, अलग अलग स्कीम के साथ ये जुड़ी होती हैं उन स्कीमों को लागू करवाने में। तो यहाँ पर भी टीबी उन्मूलन की जो स्कीम है उसके साथ asha worker जुड़ी हुई है, इन्फॉर्मर के तौर पर दोस्तों ये काम करती हैं। तो इसी बात को लेकर इनको जो पैसे मिलते हैं उसका ये विवाद सामने आया है। इस वित्त वर्ष में हालांकि अधिकारी बता रहे हैं कि एक पॉइंट सात चार लाख रुपए की इन्फॉर्मर आशा वर्करों को मिल चुकी है, यानी कि सूचना देने पर जो ये काम करती है उसका जो है एक पॉइंट सात चार लाख रुपये जारी किया जा चुका है विभाग के द्वारा। लेकिन फिर भी देखिए क्या होता है भाई, भले ही विभाग अगर विभाग के लिए तो इतना बजट ये दिखता है भाई ठीक है हमने इतना जारी कर दिया, लेकिन हो सकता है बहुत सारे जो कार्यकर्ता हैं उनका नहीं भी आया हो पैसा, तो इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, जिसका भी रुका हुआ है उसका समाधान करना चाहिए विभाग को। फिलहाल के लिए दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की outsourcing kache karamchari जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं haryana में एजुकेशन से रिलेटेड kache karamchari जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.